Hello everyone, welcome back to another video. दोस्तों, कल मैं सपना का वीडियो देखी थी जिसमें सपना जो है बहुत ज़्यादा रो रही थी और कल की वीडियो में अपनी पूरी दिल की बातें रोते हुए इतना रो रही थी कि सारी दिल की बातें बयां कर डाली। सपना इतना क्यों रो रही थी? क्या ससुराल वाले की तरफ से सपना को कोई दिक्कत है? क्या सास ससुर हेट कर रहे हैं सपना को? क्या परेशानी है? सपना ने कल की वीडियो में इतना रोया, इतना रोया कि सच में एकदम हृदय जो है ना फट जाता है सपना को देख के कि सपना के ऊपर जो भगवान दुखों का पहाड़ जो तोड़ा है ना, भगवान करे ऐसा दुख किसी दुश्मन के ऊपर भी ना आए। इतनी कम समय में एक नहीं दो दो पति को खोना, इतनी कम उम्र में सुहागन होके विधवा होना, एक बार नहीं दो दो बार सपना के साथ हादसा हो चुका है। और इतनी कम उम्र में पूरा समाज को, पूरी दुनिया को पहचान गई सपना। और कुछ लोग जो हैं अभी भी सपने के सपना के पीछे हाथ धो के पड़े हुए अभी भी कुछ लोग हैं। सपना ने कितना कुछ सहा और बहुत ही स्ट्रांग होके सपना हर चीज़ को सामना किया। लोगों ने सपना के बारे में क्या क्या नहीं बोला कि एक नहीं दो दो पति को खा गई है, इसका पैर शुभ नहीं है, इसका मतलब बहुत कुछ बोला। फिर भी सपना स्ट्रांग बनी रही और हर चीज़ को बहुत ही स्ट्रांग तरीके से जवाब दिया सबको। आप सबको पता है कि अभी सपना का जो पैर है, पैर फ्रैक्चर हो चुका है, पैर टूट गया है। सपना रो रही थी, बोल रही थी, रोते हुए अपने दिल की बातें बता रही थी। और अभी सपना के मम्मी पापा भाई सब देखने के लिए आए हुए हैं सपना के घर पे। सपना के ज़िंदगी में जो दुख है ना, वो बयान नहीं कर सकते हैं। जितना बड़ा दुख है वो दुख को कोई बयान नहीं कर सकता है। सिर्फ जिसके ऊपर बीत रही है ना, वो सिर्फ महसूस कर सकता है बस। सपना ने कल बोल रही थी कि इतनी कम उम्र में जब हम छोटे रहते हैं तो माँ बाप, हम गरीब घर से हैं और हमारे माँ बाप जो है कहीं घुमाने के लिए नहीं ले गए। बोलते हैं कि बेटी जात है, लड़की जात है, शादी हो जाएगा तब तुम इधर उधर घूमना, कुछ भी ऐश मौज करना, बेटी को शादी से पहले नहीं कुछ करना चाहिए, नहीं इधर उधर ज़्यादा घूमना चाहिए। फिर शादी हो गया तो सपना बोली कि आज तक ना हम सूरज जी के साथ, ना सूरज जी मुझे आज तक कहीं घुमाने के लिए ले गए, बस अपना मायके से ससुराल, ससुराल से मायके। और जब शादी से पहले जब मैं छोटी थी तो बस अपनी नानी घर और नानी घर से अपना घर, पापा के घर, यहाँ से यहाँ तक। और दुनिया हमारे लिए बहुत दूर है। मैं अभी दुनिया कुछ भी नहीं देखी हूँ, कुछ भी नहीं देखी हूँ।
बोलते हैं कि बहुत ही किस तरीके से रहती है, इतना पैसा कमाने के बाद भी ढंग नहीं है रहने का। सपना ने बोली कि मैं अपने परिवार के तरह रहती हूँ, जैसे मेरा परिवार घर में सब रहते हैं उस हिसाब से मैं अपने आप को ढालती हूँ, दिखावा मैं कुछ नहीं करती हूँ। इतना कहते बहुत रो रही थी। बोली कि मेरे सपना तो बहुत थे मगर सब कुछ चूर चूर हो गया है, सब कुछ चूर चूर हो गया है। एक लड़की को मान सकते हो कि दो साल के अंदर दो पति को खोना, दो दो साल ही शादी को होता है, दोनों पति को मृत्यु हो जाता है। एक तो समाज जीने नहीं देता है ऐसे लोगों को, और कहीं ना कहीं परिवार के तरफ से तो ताना मिलता ही मिलता है कि कैसे ना अभागन है, कितना अशुभ इसका पैर है कि दोनों पति को खा गया। और सपना अपने सास ससुर के भी लेकर बहुत कुछ बोला। बोली कि इतना कुछ होने के बावजूद भी मैं अपने आप को बदलना चाहती हूँ मगर बदल नहीं सकती हूँ समाज को लेके। और सपना अपने सास ससुर को बोली कि ये मेरे माँ बाप से भी बढ़ के हैं, मेरे माँ बाप से भी बढ़ के हैं। मैं अपनी मम्मी के बारे में दो शब्द अगर गलत भी बोल दूँ ना तो चलेगा, और मैंने बोला भी है अपने माँ बाप भाई के बारे में मैंने गलत बोला भी है। यहाँ तक कि मैं अपने घर वाले से, अपने मैके वालों से गुस्से भी थी, ता इसलिए मैं गुस्सा थी ताकि मेरे ससुराल वाले के सास ससुर को, मेरी मम्मी पापा को बुरा ना लगे कि कहीं मेरे बेटे के जाने के बाद मेरी बहू जो है अपना रंग ना दिखा दिया। सपना बहुत ही समझदार और स्ट्रॉन्ग लड़की है। और बोलते हैं ना कि मुसीबत जो होता है ना सब कुछ सिखा के चली जाती है। मुसीबत के अनुसार ही, मुसीबत पड़ने पे स्ट्रॉन्ग मुसीबत जो है बना ही देती है। सपना बोली कि मेरी दो बेटियां हैं और इतना कम उम्र है, आज तक हम कहीं बाहर घूमने नहीं गए। कैसे लोग जाते हैं हनीमून जाते हैं घूमने के लिए, आ, साल में एक बार जाते हैं घूमने के लिए। आज तक ना मुझे राजवीर जी कहीं घुमाने के लिए ले गए, ना ही सूरज जी घुमाने के लिए ले गए। बस इसी घर में मैं हूँ और पड़ी हूँ। पहले हमारी तबीयत ख़राब होती थी मेरी, तो राजवीर जी कितना केयर करते थे। अपनी पुरानी वीडियो को याद कर कर के सपना इतना इमोशनल होती है कि सच में मतलब जो वीडियो देखता है ना वो भी रो पड़ता है। आज मैं दो दिन पुराना वाला मैंने वीडियो देखा जिसमें अंशु जो है पढ़ाई कर रही थी और पढ़ाई करते करते सपना बोली कि अंशु तुम मुझे कभी छोड़ोगी तो नहीं ना? बोला कि नहीं नहीं भाभी, मैं कभी नहीं छोड़ूंगी आपको। और इतना कहते कहते ना सपना बहुत ज़्यादा रोने लगी, बहुत ज़्यादा रोने लगी कि मेरा भी आंखों से आंसू निकलने लगा। बोल रही थी कि जब राजवीर जी थे ना तो कितना मुझे ध्यान रखते थे, कितना केयर करते थे। थोड़ी सी भी तबीयत ख़राब होती थी तो दवा ववा सब कुछ देने लगते थे, इतना फ़िक्र करते थे। अब तो मेरा कोई फ़िक्र नहीं करने वाला है। मेरा हाथ टूट जाए, पैर टूट जाए, कुछ भी हो जाए, मेरा तो अब कोई फ़िक्र ही करने वाला नहीं है। हमसे तो कोई बात ही नहीं करता। अंशु बोली कि कोई नहीं करता तो क्या हो गया, मैं हूँ ना आपसे बात करने वाली। सच में मतलब ये सारी बातें सुन के ना बहुत एकदम हृदय जो है ना, एकदम दिल फट जाता है और आंखों से तो पानी रुकता ही नहीं है जब भी मैं वीडियो देखती हूँ सपना को। था सपना बोली कि मेरी ज़िंदगी जो है ना एक छोटे से घर में इसी में सिमट के रह गई, अब क्या मैं दुनिया घूमने की आशा देखूँ। तो बस सपना को मैं यही बोलना चाहती हूँ कि आप धैर्य रखिए। बोलते हैं ना कि एक दिन एक दिन आपकी बेटियां जो है इतनी बड़ी ऑफिसर बनेंगी, इतने बड़े देश के लिए काम करेगी कि आपको गर्व से नाम ऊंचा होगा। और आपके पति और आप नहीं घूम पाए तो क्या हुआ, आपकी बेटियां आपको सभी जगह पूरा देश विदेश घुमाएंगी। और क्या आश्वासन दे सकती हूँ दोस्तों, क्या दे सकती हूँ, बस यही बोलती हूँ कि दो बेटियाँ हैं, दो बेटी नहीं आपके दो हीरे हैं। अब उन्हीं को अच्छे से पढ़ाइए लिखाइए, बड़ा होके अच्छे इंसान बनाइए ताकि वो आपके सपना साकार करे। सपना बस वही आपके सपना है और वही आपके सपना पूरा करने वाली हैं। आप हिम्मत रखिए, जब आप रोते रहेंगी तो आपके बच्चे के ऊपर क्या असर पड़ेगा पता है, सबको पता है कि आपका जो दुख है ना कोई छोटा मोटा दुख नहीं है कि कोई बोल दिया कि भुला जाओ तो भुला जाओ। आपको पल पल याद आती होगी, पता है। और अभी एक साल भी नहीं हुआ है, हर पर्व त्योहार में आपको राजवीर जी के, सूरज जी की बातें खलती होगी, याद आती होगी और खुद अकेले कोने में जाके आप रोती होंगी, क्योंकि आप अपने सास ससुर से भी दिल की बातें नहीं कर सकती हैं, क्योंकि आपके सास ससुर जो है खुद अपने जवान बेटे को दो साल के अंदर दो जवान बेटे को खोया है, पढ़ा लिखा के उस माँ के ऊपर क्या बीतती होगी।
तो आप भी अपना दुख बयान अपने सास ससुर से नहीं कर सकती हैं, मगर आपके सास ससुर जो है बहुत ही अच्छे और अपने माँ बाप की तरह आपको केयर करने वाले हैं, मिले हैं। भगवान करे ऐसा सास ससुर सभी लड़की को मिले। आजकल के तो सास ससुर ऐसे हैं कि अगर ऐसा हादसा हो जाता है तो बहू को ही घर से निकाल देती है, मगर आपके सास ससुर जो हैं बहुत ही अच्छे हैं, आपको अपनी बेटी से भी बढ़ के आपको प्यार करती हैं, आपको बहू नहीं अपना बेटा मानती हैं कि मेरा सूरज और राजवीर आप ही हो। सो गाइस, अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। और क्या बोल सकती हूँ, सपना का जो दुख है ना, वो दुख को बयान नहीं कर सकते हैं, बस महसूस कर सकते हैं। जो भगवान ने इतना बड़ा दुखों का जो पहाड़ तोड़ा है, दुखों का जो वज्रपात तोड़ा है ना, कि इतनी कम उम्र में एक बार नहीं दो दो बार इतना बड़ा बड़ा हादसा हुआ है सपना के साथ। अभी भी लोग ऐसे ऐसे थंबनेल डालते हैं कि सपना तीसरी शादी करेगी, सपना चौथी शादी करेगी। कुछ लोग इतने घटिया कमेंट करते हैं, घटिया घटिया कमेंट करते हैं। ऐसे लोगों को चुल्लू भर पानी में डूब के मरना चाहिए जो दूसरे को दुखों को मजाक बनाते हैं। सो दोस्तों, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।